तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे क्या पूछा गया है। The first ionization enthalpies values of third period elements, जिसमें हमारे यहाँ पे सोडियम, मैग्नीशियम, सिलिकॉन के क्या दे रखे हैं, आयनाइजेशन इंथैल्पी दे रखे हैं 496, 737, 786 kilo joule per mole. Predict whether the first ionization enthalpy value for aluminium will be more close to 575 और 760 किलो जूल पर मोल, जस्टिफाई योर आंसर। तो हमें यहाँ पे प्रेडिक्ट करना है और बताना है कि जो यहाँ पे एल्यूमिनियम की फर्स्ट आयनाइजेशन इंथैल्पी होगी वो हमारे यहाँ पे किसके ज़्यादा क्लोज होगी, 575 किलो जूल पर मोल या 760 किलो जूल पर मोल। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो जैसे कि आपको यहाँ पे पता है कि एल्यूमिनियम है, इसका जो यहाँ पे एटॉमिक नंबर होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, 13 होता है। उस हिसाब से आप यहाँ पे सोच रहे होंगे ये हमारे यहाँ पे मैग्नीशियम एंड सिलिकॉन के बीच में आएगा, तो ये हमारे यहाँ पे 737 और 786 के बीच में होना चाहिए, तो 760 इसका फाइनल आंसर होना चाहिए, जबकि ऐसा नहीं होगा। तो इसको समझने से पहले हमें यहाँ पे पता होना चाहिए कि फर्स्ट आयनाइजेशन इंथैल्पी होती क्या है। तो जो यहाँ पे फर्स्ट आयनाइजेशन इंथैल्पी इसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं, the energy required to remove the most loosely bound electron of the neutral atom. तो जो यहाँ पे सबसे लूज इलेक्ट्रॉन होता है उसको यहाँ पे रिमूव करने के लिए जो यहाँ पे एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है इसको हम यहाँ पे फर्स्ट आयनाइजेशन इंथैल्पी बोलते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे elements के क्या लिखेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेंगे, जिससे कि हम यहाँ पे आगे पता कर सकें कि जो हमारे यहाँ पे एल्यूमिनियम का फर्स्ट आयनाइजेशन इंथैल्पी है वो हमारे यहाँ पे किसके ज़्यादा क्लोज होगा। तो जो हमारे यहाँ पे सोडियम है इसका एटॉमिक नंबर हमारे यहाँ पे क्या होता है, 11 होता है, और इसके जो यहाँ पे लास्ट का शेल भरेगा वो हमारे यहाँ पे क्या भरेगा, थ्री एस वन भरेगा। जैसे कि ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, one S two, two S two, two P six and इसके बाद हमारे यहाँ पे क्या आएगा, थ्री एस वन आएगा। तो ये हमारे यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए, two two four six ten and eleven हो गए। एंड इसका एटॉमिक नंबर भी हमारे यहाँ पे क्या होता है, 11 होता है। तो इस तरीके से जो हमारे यहाँ पे लास्ट सेल है वो हमारे यहाँ पे क्या है, थ्री एस वन है। तो मैं यहाँ पे सिंपल लास्ट सेल लेके चलूंगा जिससे कि हम यहाँ पे आगे पता कर सकें। तो ये हमारे यहाँ पे सोडियम के लिए हो गया। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ मैग्नीशियम की। इसका एटॉमिक नंबर हमारे यहाँ पे क्या होता है, 12 होता है। एंड इसका जो हमारे यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन होगा वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री एस टू हो जाएगा। एज इट इज मैं यहाँ पे आगे बात कर लूंगा एल्यूमिनियम की। इसका यहाँ पे एटॉमिक नंबर क्या होता है, 13 होता है। और इसका जो यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन होगा वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री एस टू एंड आगे हमारे यहाँ पे आ जाएगा थ्री पी वन। इसके बाद जो हमारे यहाँ पे 14 एटॉमिक नंबर पे क्या आता है, सिलिकॉन आता है। एंड इसका कॉन्फ़िगरेशन हमारे यहाँ पे क्या होगा, थ्री एस टू एंड यहाँ पे आ जाएगा थ्री पी टू। तो हमने यहाँ पे पढ़ा था जो हमारे यहाँ पे फर्स्ट आयनाइजेशन इंथैल्पी होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, जो यहाँ पे सबसे लूज इलेक्ट्रॉन होता है उसको रिमूव करने में जो यहाँ पे एनर्जी रिक्वायर्ड होती है वो हमारे यहाँ पे फर्स्ट आयनाइजेशन इंथैल्पी होता है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जो हमारे यहाँ पे लास्ट सेल में 1 इलेक्ट्रॉन है वो हमारे यहाँ पे आसानी से क्या हो सकता है, निकल सकता है, लूज हो सकता है। तो उसको ध्यान में रखते हुए हम यहाँ पे आयनाइजेशन इंथैल्पी को अरेंज कर सकते हैं। तो सबसे कम जो यहाँ पे आयनाइजेशन एनर्जी चाहिए होगी वो हमारे यहाँ पे सोडियम के लिए चाहिए होगी।
इसके बाद जो यहाँ पे चाहिए होगी वो हमें यहाँ पे मैग्नीशियम के लिए चाहिए होगी। तो जो हमारे यहाँ पे एल्यूमिनियम है इसके लास्ट सेल में हमारे यहाँ पे क्या वन इलेक्ट्रॉन है और इसके लिए जो यहाँ पे एनर्जी रिमूव करने के लिए जो एनर्जी चाहिए होगी वो हमें यहाँ पे मैग्नीशियम से कम चाहिए होगी। तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, मैग्नीशियम से छोटा होगा। और लास्ट में यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे एनर्जी रिक्वायरमेंट होगी वो हमारे यहाँ पे सिलिकॉन में होगी। तो ये हमारे यहाँ पे लास्ट में क्या आ जाएगा, सिलिकॉन आ जाएगा। तो जो यहाँ पे आयनाइजेशन एनर्जी होगी मैग्नीशियम की वो हमारे यहाँ पे क्या होगी, एल्यूमिनियम से ज़्यादा होगी। और सिलिकॉन से हमारे यहाँ पे क्या होगी, छोटी होगी, क्योंकि सिलिकॉन पे हमारे यहाँ पे पॉजिटिव न्यूक्लियर चार्ज क्या है, ज़्यादा है। तो जो यहाँ पे आयनाइजेशन इंथैल्पी होगी वो हमारे यहाँ पे मैग्नीशियम से क्या होगी, कम होगी एल्यूमिनियम की। तो इस हिसाब से ये हमारे यहाँ पे कितना होना चाहिए, 575 होना चाहिए। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो it will be it will be more close to it will be more close to 575 kilo joule per mole. तो आप यहाँ पे एक और रीजन लिख सकते हो, जो हमारे यहाँ पे मैग्नीशियम है वो हमारे यहाँ पे एल्यूमिनियम से इसलिए बड़ा है क्योंकि यहाँ पे जो शील्डिंग इफेक्ट है वो हमारे यहाँ पे क्या है, एल्यूमिनियम में ज़्यादा है। जैसे कि हमारे यहाँ पे जो इनर इलेक्ट्रॉन है वो हमारे यहाँ पे क्या है, एच टू है, और जितना ज़्यादा हमारे यहाँ पे इनर इलेक्ट्रॉन्स होगा उतना ज़्यादा हमारे यहाँ पे आउटर इलेक्ट्रॉन्स पे क्या होगा, शील्डिंग इफेक्ट पड़ेगा। और शील्डिंग इफेक्ट को हम यहाँ पे स्क्रीनिंग इफेक्ट भी बोलते हैं। और उस शील्डिंग इफेक्ट की वजह से जो हमारे यहाँ पे एल्यूमिनियम है वो हमारे यहाँ पे मैग्नीशियम से छोटा है, जिसकी वजह से जो यहाँ पे आयनाइजेशन इंथैल्पी होगी वो हमारे यहाँ पे क्या होगी, मैग्नीशियम से कम होगी। और मैग्नीशियम की जो यहाँ पे आयनाइजेशन इंथैल्पी थी वो हमारे यहाँ पे कितनी थी, 737 थी। तो ऑब्वियसली 737 से छोटा हमारे यहाँ पे क्या है, 575 है। तो यही हमारे यहाँ पे क्या होगा, फाइनल आंसर होगा। और इस क्वेश्चन के आंसर में आपको यहाँ पे क्या लिखना है वो आपको यहाँ पे राइट साइड दिख रहा होगा। होप आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।